नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभय प्रताप और आप देख रहे हैं A P DRAWING. प्यारे दोस्तों, आज हम आपको आठ नंबर से सबसे आसान और सबसे सुंदर सा दिवाली पर चित्र बनाना सिखाएंगे। आपको इस तरह एक आठ नंबर लेटाकर लिखना होगा। इसके बाद दोस्तों बीच में आपको ऐसे ऊपर के साइड में उठाना है और यहाँ से ऐसे नीचे कर देना होगा और इधर आपको ऐसे डबल कर देना होगा। बहुत ही आसान होने वाला है। इसके बाद इधर से ऐसे छोटा सा करिए, यहाँ पर भी आप ऐसे छोटा सा बना देंगे। छोटा सा बनाने के बाद दोस्तों हम यहाँ से ऐसे नीचे ले जाएंगे और इसको नीचे ले जाते हुए ये वाला पोर्शन आपको ऊपर के साइड में मिलाना है, तो यहाँ से भी ऐसे नीचे मिला दीजिएगा। और गाइस, अगर आपने अभी तक मार्कर पेपर पेंसिल नहीं उठाया है तो जल्दी से उठा लीजिए और हमारे साथ ही बनाना स्टार्ट कर दीजिएगा। इधर से भी आपको कुछ यहाँ पर डिज़ाइन बनाने होंगे। फिर इसके बाद दोस्तों हमें क्या करना है, इधर से ऐसे ऊपर उठाना होगा और इस साइड भी ऐसे ऊपर उठाइए और अंदर के साइड में घुमा दीजिएगा। जैसे आपने इधर किया इसी तरह इधर भी रिपीट करेंगे। इसको अंदर ले जाइए, ये वाला भी पोर्शन आप अंदर ले जाएंगे, फिर यहाँ से ऐसे ले जाइए और इसको लाकर यहाँ पर मिलाइए। इसी तरह दोस्तों हम यहाँ पर भी मिलाएंगे, तो इसको ले जाइएगा और यहाँ पर लाकर मिला दीजिए। मिलाने के बाद दोस्तों नीचे के साइड में आपको इस मोर का पंख बनाना है। इस साइड भी आप ऐसे मोर का पंख बना दीजिएगा। सेम प्रोसेस आप इधर भी ऐसे रिपीट करते जाएंगे। रिपीट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे छोटा सा इधर करेंगे, इधर भी और यहाँ पर भी। और गाइज आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन भी है, अगर आपको पता है भगवान श्री राम जी के साथ कौन कौन वनवास में गया था, अगर आपको पता है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यहाँ पे छोटा छोटा आप ऐसे सर्कल बनाते जाएंगे। इधर आपको एक we letter लिखना है, यहाँ पर भी ऐसे लिखिएगा। ऊपर के साइड में लाइन ड्रॉ करके छोटा छोटा सर्कल बना देंगे। यहाँ पर भी आप रिपीट कर दीजिए। देखिए कितना आसान है दोस्तों। यहाँ पे चार बार इधर किया हमने, चार बार इधर भी बनाइएगा। इधर डॉट लगाइए, यहाँ पर आई बन जाएगा। आई बनाने के बाद इधर से ऐसे अंदर करिएगा और इस साइड भी आप ऐसे अंदर के साइड में कर देंगे। इधर छोटी छोटी लाइन ड्रॉ करिए तो ये दिया हमारा जल जाएगा दोस्तों। और इस साइड लिखना है आपको हैप्पी और दूसरे साइड में लिख देना है दिवाली। तो यहाँ पर आप लिख दीजिएगा आसानी से दिवाली दोस्तों। तो चलिए अब हम इस सुंदर से चित्र को बहुत ही आसान तरीके से कलर भी करना सीख लेते हैं।